जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे SSC GD का सेट प्रैक्टिस चार देखेंगे। इससे पहले जो है आपका तीन तक प्रोवाइड किया जा चुका है। यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे। और आज कृष्ण जन्माष्टमी है, तो कृष्ण जन्माष्टमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं और सभी को राधे राधे। और एक भजन हो जाए कृष्ण के नाम। तो प्रभु आपके कृपा से मेरा काम हो रहा है, प्रभु आपके कृपा से मेरा काम हो रहा है। करते हो तुम कन्हैया हो हो करते हो तुम कन्हैया जग में मेरा नाम हो रहा है, प्रभु आपके कृपा से मेरा काम हो रहा है। चलिए हम लोग इसको स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर हम लोग का जो पर आज का जो इसमें हम लोग देखेंगे तो 25 प्रश्न इसमें हम लोग रीजनिंग का सॉल्व करेंगे। जो GK और GS का प्रश्न होगा तो उसके लिए आपको अलग से वीडियो प्रोवाइड किए जाएंगे शाम में। तो चलिए यहाँ पर देखिए जो पहला प्रश्न है, कह रहे कि चार शब्द दिए गए हैं जिसमें से तीन किसी तरह से समान है जबकि एक अलग है, असंगत का यहाँ पर हम लोग को चयन करना है। तो देखिए यहाँ पर है मंद गति, दौड़ा दौड़ी, हड़बड़ी, तीव्र गति। तो यहाँ पर देखिए जो तीन है, यहाँ पर जो पहला है दौड़ा दौड़ी, तीव्र गति और हड़बड़ी, तीनों एक जैसा है। लेकिन यहाँ पर जो मंद गति होता है, मंद गति के मतलब धीरे धीरे होता है, ठीक। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर ए हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। दूसरा जो हम लोग का प्रश्न है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से। तो थर्मामीटर तापमान से संबंधित है तो लैक्टोमीटर क्या से हो जाएगा, लैक्टोमीटर दूध से हो जाएगा, ठीक। राइट आंसर सी कर लीजिए। चलिए अगला जो यहाँ पर हम लोग का प्रश्न है कि यदि जोड़ का अर्थ, ये सॉरी यहाँ पर भागा का जो अर्थ है जोड़ है, जोड़ का अर्थ घटाव है और घटाव का यहाँ पर देखिए जो जोड़ का अर्थ घटाव है और घटाव का अर्थ गुना है, गुना का अर्थ विभाजन यानी कि भाग है। तो निम्नलिखित समीकरण का मान क्या होगा, तो इस समीकरण की हम लोग मान की बात करें तो इसका मान क्या होगा, जब आप इसको सॉल्व कीजिएगा तो इसका राइट आंसर सैंतालीस होगा, ठीक। राइट आंसर आप इसको बी कर लीजिएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न चौथे नंबर प्रश्न यहाँ पर है कि असंगत का यहाँ पर भी चयन करना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो कोडिंग डिकोडिंग यानी कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट से है, यहाँ पर जी टी एच यू या फिर N A N B O E F R S और चौथे में है जो सी ओ डी पी है। तो इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह ई एफ आर एस। कौन सा हो जाएगा, ई एफ आर एस होगा। ऐसा क्या देखिए यहाँ पर देखिए जो जी जी के बाद यहाँ पर हम लोग का यहाँ पर देखिए जो जी के बाद यहाँ पर देखिए जी से यहाँ पर जो है एक अक्षर बढ़ा है, जी से एच एक बीच करके एक को बढ़ा दिया गया है, फिर टी को भी टी बीस पर और यू इक्कीस पर, तो यहाँ पर भी एक एक जो अक्षर है आगे बढ़ा दिया गया, जैसे ए को बी बढ़ाया गया है और एन को ओ बढ़ाया गया है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर हम लोग का क्या असंगत खोजना है, तो ये इस फॉर्म में नहीं बैठेगा और ये बैठ जाएगा, तो राइट आंसर इसमें आपका सी हो जाएगा। चलिए अगला पॉइंट है कि दी गई श्रृंखला में अगली संख्या ज्ञात करना है, सैंतीस, पैंतालीस, तिरपन, इकसठ, तो अगली बार क्या होगा इसमें आपको बताना है। तो बिल्कुल आप लोग बताइए। देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि यहाँ पर अगले फॉर्म में आठ का अंतर हो रहा है, ठीक, सैंतीस और पैंतालीस का अंतर आठ है, पैंतालीस और तिरपन का अंतर आठ है और तिरपन और इकसठ का अंतर जो है आठ है, तो यहाँ पर भी अगला अंतर आठ का होना चाहिए और जब हम लोग इकसठ में आठ जोड़ेंगे तो उनहत्तर होगा, राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो यहाँ पर सी सी जी डी एल ई, तो यहाँ पर एक्स यानी कि क्या होगा। तो देखिए जो यहाँ पर अगला होगा, यहाँ पर जब हम लोग सी से यहाँ पर देखिए सी से क्या, यहाँ पर जो पहले में है कि सी से आपको चार बढ़ाया गया है, ठीक, सी से कितना बढ़ाया गया है, यहाँ पर सी से जी जब जाएंगे तो चार बढ़ेगा और सी से जब हम लोग डी जाएंगे तो इसमें एक प्लस होगा, तो दूसरे में एक प्लस हो रहा है और जो पहला लेटर है इसमें चार प्लस हो रहा है, ठीक। तो हम लोग इसमें भी एल में चार प्लस करेंगे तो एल में जब हम लोग चार प्लस करेंगे तो ये पी होगा और ई में एक प्लस करेंगे तो एफ होगा, तो यहाँ पर पी और एफ होगा, ठीक। यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी और एफ, राइट आंसर ए कर लीजिएगा। चलिए अगला जो पॉइंट यहाँ पर हम लोग का है कि यदि निश्चित कूट भाषा में एप्रोन को ब्रोसर के रूप में लिखा जाता है तो स्टोव को कैसे लिखा जाएगा, ठीक। यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो है आपका ये भी कोई फॉर्म में हो रहा है और यहाँ पर देखिए ए को बढ़ाकर बी लिखा जा रहा है, पी को बढ़ाकर आर लिखा जा रहा है और आर को बढ़ाकर यहाँ पर यू लिखा जा रहा है। देखिए यहाँ पर जो पहला है एक बढ़ाया गया, दूसरे में दो बढ़ाया गया, तीसरा जो लेटर है उसमें तीन बढ़ाया गया, चौथे में चार बढ़ाया गया और पांचवें में पाँच बढ़ाया गया। तो हम लोग इसमें भी ऐसे करेंगे, पहले में एक बढ़ाएंगे, दूसरे में दो, तीसरे में तीन, चौथे में चार और पांचवें में पाँच बढ़ाएंगे। तो इसमें जो आपका राइट आंसर प्राप्त होगा वह राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर आपको टी वी आर कौन सा है, T V R Z I, option जो सी का है वो सही है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न है कि यहाँ पर आठवें नंबर प्रश्न है, यहाँ पर लुप्त लुप्त स्थान ज्ञात करना है, आपको बताना है। यहाँ पर चार तेरह नौ, यहाँ पर देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वह राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? सात हो जाएगा। ठीक, ऐसे देखिए कैसे हुआ है कि यहाँ पर तेरह में चार को माइनस कर दिया गया है तो नौ प्राप्त हुआ है। इक्कीस में आपको पंद्रह घटाया गया है, माइनस किया गया है तो छः प्राप्त हुआ है। बयालीस में जब आप लोग पैंतीस घटाइएगा तो कितना सात प्राप्त होगा, राइट आंसर डी हो जाएगा। चलिए अगला जो प्रश्न यहाँ पर हम लोग का कथन और निष्कर्षण का प्रश्न है। तो प्रश्न है कि अधिकांश कवि लड़के हैं और कुछ लड़के चित्रकार हैं। तो पहला निष्कर्षण कह रहा है कि जो कुछ लड़के, कुछ चित्रकार लड़के हैं और कुछ कवि चित्रकार है। तो इसमें आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसमें जो आपका राइट आंसर होगा ये कुछ चित्रकार लड़के हैं, यही जो है आपका अनुसरण कर रहा है। ठीक, इस कथन के अनुसार ये जो है ऑप्शन ए अनुसरण कर रहा है। तो यहाँ पर जो राइट आंसर में हो जाएगा, यहाँ पर केवल एक अनुसरण कर रहा है, ठीक, यानी कि करता है। चलिए अगला प्रश्न देखा जाए, दसवें नंबर प्रश्न है कि दी गई श्रृंखला में अगली संख्या ज्ञात करना है, छः बारह इक्कीस तैंतीस, तो अगली बार क्या होगा? तो अगली बार देखिए यहाँ पर हम पहला में इसमें छः का अंतर देखने को मिला, दूसरे में आपको बारह का, और तीसरे में जो है आपका छः नहीं, यहाँ पर देखिए पहले में यहाँ पर छः से जब हम लोग बारह जाएंगे तो छः हो रहा है, दूसरे बार जब हम लोग बारह से इक्कीस जाएंगे तो इसमें नौ हो रहा है, ठीक, यानी कि अंतर हम माइनस करेंगे तो अंतर हो रहा है। और इक्कीस से जब हम लोग तैंतीस जाएंगे तो बारह अंतर हो रहा है, तो ये तीन तीन के फ्रॉम में बढ़ रहा है, तो अगली बार भी तीन बढ़ेगा, जैसे कि पंद्रह हो जाएगा। ठीक, जब तैंतीस में पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना अड़तालीस होगा, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है, यहाँ पर जो है फिगर वाला प्रश्न है और इस फिगर को मोड़कर कैसे कौन सा फिगर बनाया जा सकता है, यही प्रश्न है कि इस फिगर को आधे पर मोड़ दिया जाए तो कौन सा फिगर प्राप्त होगा। तो इसमें जो आपका राइट आंसर होगा वह सी हो जाएगा। ठीक है, आप लोग राइट आंसर सी कर लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न यहाँ पर हम लोग का है कि कक्षा की बेंच पर कुछ छात्र बैठे हैं, आनंद बाईं ओर से सातवें स्थान पर, बाईं ओर से सातवें स्थान पर, विनय दाईं ओर से पांचवें स्थान पर, विनय जो है बाईं ओर से पांचवें स्थान पर, और आनंद और विनोद के बीच पांच लड़के बैठे हैं, एक दो तीन चार पाँच। ठीक, तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कुल मिलाकर कक्षा में बेंच की छह पंक्तियाँ हैं, जिसमें से यहाँ पर एक पंक्ति में पहले आपको ज्ञात करना है कि इस एक पंक्ति में कितने स्टूडेंट बैठे हैं, तो सात यहाँ और सात पाँच बारह और बारह और यहाँ पर बीच में पाँच बैठे हैं, तो सात पाँच बारह पाँच सत्रह और सत्रह, और ऐसे जो सत्रह एक पंक्ति में सत्रह बच्चे बैठे हैं और ऐसी जो छः पंक्तियाँ हैं, तो सत्रह गुणे छः सत्रह छक दिलोतर यानी कि एक सौ दो हो जाएगा। राइट आंसर इसमें आपका बी हो जाएगा।
चलिए अगला देखिए प्रश्न हम लोग का, प्रश्न है हम लोग का कि उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से। मछली पलवक तो मेढक, तो देखिए यहाँ पर जो मछली है उसको पलवक कहते हैं, तो मेढक को कीट कहते हैं, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखा जाए कि चार संख्याएँ दी गई है जिसमें से तीन संख्याएँ किसी न किसी रूप से समान है जबकि एक भिन्न संख्या है, असंगत का चुनना है। यहाँ पर देखिए जो पाँच सात एक छः तीन छः एक और यहाँ पर चार आठ चार और छः सात छः, तो देखिए यहाँ पर असंगत का चयन करना है। तो इसमें जो आपका असंगत हो जाएगा वह पाँच सौ इकहत्तर असंगत होगा। ऐसा क्यों? तो देखिए यहाँ पर जो तीन सौ इकसठ है यह कितना, ये उन्नीस का स्क्वायर है यानी उन्नीस का वर्ग है। ये जो छः सौ छिहत्तर आप देख रहे हैं तो ये छब्बीस का स्क्वायर है, और ये चार सौ जो चौरासी देख रहे हैं ये तो बाईस का स्क्वायर है, और यह जो आप पाँच सौ इकहत्तर देख रहे हैं तो पाँच सौ इकहत्तर किसी का स्क्वायर नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका जो असंगत में ये हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर हम लोग का जो है वेन डायग्राम से प्रश्न है और कह रहे हैं कि कलम है, मेज है और उसके बाद लेखन सामग्री है, तो इसमें कौन सा हो जाएगा? इसमें फिगर के अनुसार आपको बताना है, तो इसमें आपका कौन सा फिगर हो जाएगा बताइए। इसमें आपका जो फिगर होगा वह कौन सा होगा? तो देखिए यहाँ पर जो फिगर होगा वह ऑप्शन सी का फिगर होगा। देखिए लेखन सामग्री के अंदर ही यहाँ पर पेन आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर जो मेज की बात हो रही है तो मेज अलग चीज़ होता है, तो इसके लिए अलग डायग्राम है, और लेखन सामग्री और कलम दोनों एक ही अंदर आता है, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखा जाए। यहाँ पर देखिए प्रश्न सोलहवें नंबर जो कह रहा है कि हाउस को अड़सठ के रूप में लिखा जा सकता है कूट भाषा में, तो उसी कूट भाषा में कैस्टेल को कैसे लिखा जा सकता है? तो देखिए यहाँ पर कुछ नहीं किया गया है, यहाँ पर जो सभी अक्षर है इसी को जोड़कर यहाँ पर लिख दिया गया है। जैसे कि यहाँ पर जो आठ होता है, एच होता है वह आठ पर होता है, ओ जो होता है वो पंद्रह पर होता है, तो ओ पंद्रह सही है, ओ पंद्रह। तो इसी प्रकार इसको जोड़कर अड़सठ किया गया, तो कास्टल को जब हम लोग जोड़ेंगे तो ये साठ प्राप्त होगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक। चलिए अगला जो प्रश्न यहाँ पर हम लोग का है, दी गई श्रृंखला के अक्षरों की कौन सी जोड़ी होनी चाहिए? कौन सी जोड़ी? A B D E G A और जे के। तो अगली जोड़ी जो होनी चाहिए कौन सी होना चाहिए? वह एम और एन होनी चाहिए। ऐसा क्यों? देखिए यहाँ पर बी और सी के बीच एक लेटर को समाप्त किया गया है, एक लेटर को छोड़ा गया है, और इसके बीच भी एक लेटर को छोड़ा गया है, इसके बीच भी एक लेटर को छोड़ा गया है, तो इसके बीच भी एक लेटर को छोड़ा जाएगा। के के बाद एल को छोड़कर और एम और एन को लिया गया है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, ठीक।
चलिए अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर जो प्रश्न है कि केवल एक रनवे जो बारी बारी से सात उड़ानों द्वारा उपयोग किया जाता है, पी और क्यू रनवे का उपयोग न तो पहले करेंगे और न ही अंत में। एस जो है आर रनवे के बाद उसका उपयोग करेंगे, एम ओ के पहले इसका उपयोग करेगा, एन जो है ओ के बाद और आर के पहले इसका उपयोग करेगा, क्यू आर के ठीक पहले उपयोग करेगा। तो एम से ठीक बाद रनवे का उपयोग कौन करेगा? तो एम से जो ठीक बाद इस रनवे का उपयोग किया जाएगा वह किया जाएगा पी के द्वारा। ठीक, देखिए इसका जो डायग्राम है वह ऐसे बनेगा, फिगर ऐसे बनेगा, पहले एक दो तीन चार पाँच छः और अगला सात, सात हो गया क्रम है। और इसका जो उपयोग करेगा पहले जो है एम करेगा, दूसरी बार जो करेगा वह आपका पी करेगा, तीसरी बार ओ करेगा, चौथी बार एन करेगा और पांचवी बार क्यू और छठी बार आर के बाद यहाँ पर एस करेगा। ठीक, यहाँ पर जब आप लोग इसको बनाइएगा, सुटेबल बैठाइएगा तो ऐसा ही आपको डायग्राम देखने को मिलेगा। तो ऐसा आपका राइट आंसर दूसरे पर पी करेगा। ठीक, चलिए अगला पॉइंट हम लोग उन्नीस नंबर प्रश्न का। तो यहाँ पर देखिए उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है। तो दो बारह तो पाँच तीस हो जाएगा। देखिए यहाँ पर दो बारह यानी कि दो को मल्टीप्लाई छः से किया गया है, तो पाँच को मल्टीप्लाई हम लोग पाँच को मल्टीप्लाई छः से करेंगे तो ये तीस प्राप्त होगा। ठीक, चलिए अगला जो प्रश्न देखिए, यहाँ पर ये वाला फिगर इन चारों में ढूंढना है कि कहाँ पर ऐसा फिगर बन रहा है। और यहाँ पर एक निर्देश दिया गया है कि घुमाने घुमाने की अनुमति नहीं है। इस आकृति को जैसे दाएं बाएं हिला डुला कर घुमाने की अनुमति नहीं दी गई है। सेम यहाँ पर ऐसा ऐसा जो चित्र है किस आकृति में देखने को मिलेगा। तो इसमें आपका जो राइट आंसर आपको बताना है कौन सा हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर प्राप्त होने वाला है कौन सा होने वाला है, इसमें आपका राइट आंसर जो है डी प्राप्त होने वाला है। ठीक, ऐसा आकृति कहाँ पर देखने को मिल रहा है डी में, तो इसको हम जूम करके बता रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये जो है आकृति यहाँ से ऐसे और ऐसे जब आकृति आप देखेंगे तो वही आकृति है। तो राइट आंसर यहाँ पर कौन सा डी हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला जो हम लोग का है इक्कीस नंबर प्रश्न कह रहा है। देखिए यहाँ पर भी है जो फिगर वाला ही प्रश्न है। तो यहाँ पर पहले ऐसे हुआ है, फिर ऐसे, फिर ऐसे, और अगली बार कैसे होगा, तो अगली बार आपको ऐसे और ऐसे और यहाँ पर जो है गेंद हो जाएगा। तो राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर प्रश्न जो कह रहा है कि उस विकल्प का चयन करें जो दर्पण के दाईं ओर रखे जाने पर दिए गए शब्दों की दर्पण छवि से सर्वाधिक मेल खाता है। देखिए यहाँ पर दर्पण की दो स्थिति हो सकती है। पहले तो यहाँ पर एक नीचे भी दर्पण लगाया जा सकता है इस प्रकार, और जो दूसरा दर्पण है वो इस प्रकार लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर जो है दर्पण इसी प्रकार से लगाया गया है, यानी कि यहाँ पर दाईं ओर, इस तरफ दाईं ओर जो है दर्पण लगाया गया है, और जब दाईं ओर दर्पण लगाएंगे तो इसका जो राइट आंसर प्राप्त यानी कि उल्टा प्रतिबिंब जो प्राप्त होगा वह डी ऑप्शन का प्राप्त होगा। ठीक, यहाँ पर कुछ बच्चे ऐसे गलती भी कर देते हैं। यहाँ पर अगर आप इसको नीचे से लगाइएगा जो प्रतिबिंब, तो इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह सी, यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, जब आप दाईं की ओर लगाइएगा तो इसका जो है वह सी हो जाएगा। ठीक, लेकिन यहाँ पर भी यहाँ कौन सा, हाँ सी हो जाएगा। जब नीचे तरफ लगाइएगा तो सी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर जब दाईं तरफ लगाइएगा तो ये ऑप्शन डी हो जाएगा। ठीक, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला प्रश्न भी यहाँ पर रिक्त स्थान को पूर्ति करना है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर कौन सा डायग्राम इसमें आएगा, तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी का है वो सुटेबल बैठ जाएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर हम लोग का है कि आठ मित्र A B C D E F G H बैठे हैं। यहाँ पर एक गोलाकार गोलाकार जी समूह के लिए गोलाकार मेज के चारों तरफ बैठे हैं। ए एफ के सामने है और ई के दाईं तरफ है। यहाँ पर हम थोड़ा सा डायग्राम बना देखिए, देखिए यहाँ पर ऐसे जो है चार एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ मित्र हो गए। यहाँ पर जो है कि ए जो है एफ के सामने है, हम लोग पहले बैठाते हैं, ए जो है एफ के सामने है और ई के दाईं तरफ है, और ई के दाईं तरफ कौन सा है, ई के दाईं तरफ कौन है, तो ई के दाईं तरफ यहाँ पर ई के दाईं तरफ दूसरा, यहाँ पर जब हम लोग ई बैठाएंगे इसके दाएं तरफ ई हो जाएगा, ई के दाएं तरफ दूसरा ए हो जाएगा। ठीक, फिर कंडीशन कह रहा है कि बी और डी के आमने सामने बैठा है, बी और डी के आमने सामने बैठा है, जो बी है और डी के आमने सामने बैठा है, हम इसको छोड़ देते हैं। फिर कह रहा है कि जी, जी जो है सी और ए के बीच में बैठा है। ठीक, जी जो है सी और ए, जब हम लोग यहाँ पर, यहाँ पर जी बैठाएंगे और यहाँ पर सी, तो यहाँ पर सी और जी के, सी और ए के बीच में कौन सा जी हो जाएगा, यहाँ पर जी बैठ जाएगा। और फिर कह रहा है कि एच ई के बाईं ओर है, यहाँ पर एच जो है, एच की बात हो रही है, एच है जो ई के बाईं ओर है, तो यहाँ पर हम जब हम लोग एच बैठाएंगे तो एच के बाईं ओर ई है, ठीक है, सही है। और ई के सामने बैठा है, ई के सामने बैठा है कौन सा, ई के सामने, यहाँ पर ई के सामने कौन बैठा है, ठीक है। और यहाँ पर एक और कंडीशन जो हम लोग छोड़े थे, बी और डी के सामने है, तो यहाँ पर बी लिख सकते हैं या फिर डी लिख सकते हैं, और यहाँ पर भी बी और डी लिख सकते हैं, तो कोई हो सकता है। और जो आपको प्रश्न में पूछा गया है, यहाँ पर देखिए ई के सामने कौन बैठा है, तो यहाँ पर हम लोग का ई है और इसके जो सामने है वो सी बैठा है, तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी हो जाएगा, ऑप्शन सी का, ठीक। चलिए अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पर हम लोग का जो प्रश्न है हम लोग का सिलोलिज्म का पच्चीसवें नंबर प्रश्न है और पच्चीसवें नंबर है ये, ऐसे यहाँ पर कथन है और निष्कर्षण है। तो सभी पेंसिल गलियाँ है और सभी गलियाँ कुटिया है, ठीक। तो इसमें कौन सा सही होगा, इसमें जो आपका निष्कर्षण है कि सभी कुटिया पेंसिल है, सभी कुटिया पेंसिल है और कुछ कुटिया पेंसिल है, कुछ कुटिया जो है पेंसिल है, तो इसमें जो आपको अनुसरण करेगा केवल दो अनुसरण करेगा, ठीक। इसमें आपका जो राइट आंसर होगा वह बी हो जाएगा, इसमें केवल दो अनुसरण करेगा, पहला जो है अनुसरण नहीं करेगा, तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। तो हम लोग इसमें जो है आपका 25 क्वेश्चन जो हम लोग कंप्लीट कर लिए, और जो आपका GK और GS का प्रश्न है तो उसको शाम में प्रोवाइड किया किया जाएगा, तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। और मिलते हैं अगले वीडियो जो हम लोग का रीजनिंग का सेट फाइव होगा, तो तब तक के लिए थैंक्स।